अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन, मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप टैरो रीडिंग को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है six of voices. Six of voices का कार्ड टैरो में मूवमेंट की बात करता है, चेंज की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है। तो कुछ तो चेंजेस आपके एनर्जी लेवल्स में आ रहे हैं, या फिर ऐसा भी हो सकता है पीछे इस Relationship से रिलेटेड, Partner से रिलेटेड या फिर अदरवाइज किसी भी लाइफ के एरिया से रिलेटेड आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे और जुलाई स्टार्टिंग में कहीं उन्हीं स्टक एनर्जीज में से आप खुद को बाहर निकाल रहे हैं या फिर निकल रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड एक प्लानिंग चल रही है। तो देखिए ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सब Aries के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपने Partner से थोड़ा सा डिस्टेंस कर रहे हैं। अब देखिए मैं ये नहीं कहूँगी कि आप लोगों का ब्रेकअप हो रहा है या फिर एक दूरी आ रही है या फिर you know बहुत एक डिफरेंसेस हो गए। No, I am not saying that, but होता है ना कभी कभी कि हम थोड़ा सा अपने लिए स्पेस चाहते हैं। इनफैक्ट देखिए स्पेस भी चाहने की ये कार्ड बात नहीं करता है, थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी डिस्टेंस करने की बात करता है। और सिर्फ और सिर्फ जुलाई स्टार्टिंग के लिए एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पर नाइट ऑफ मटेरियल्स का कार्ड कहता है कि आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं बढ़ पा रहे हैं, या फिर बहुत सेफ श्योर होके, सिक्योर होके आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जब तक आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होंगे, जब तक एक हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस आपको नहीं आएगा, आप आगे नहीं बढ़ेंगे, एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे। और देखिए डीपर लेवल के लिए ego, demon your light and past romance के कार्ड्स कहते हैं। थोड़े से ईगो इश्यूज भी या तो आपकी तरफ से हैं या फिर Partner की तरफ से हैं, जिनकी वजह से ये डिस्टेंस हो रहा है, या फिर आप चाह रहे हैं या सिर्फ और सिर्फ आपको एक थॉट आ रहा है। और पास्ट रोमांस का कार्ड पास्ट की किसी भी चीज़ के होने की बात करता है। कुछ के लिए हो सकता है कि you know past का कोई आपका Relationship है, आप उसके बारे में सोच रहे हैं या उससे अपने करंट Partner को कंपेयर कर रहे हैं, या फिर करंट Partner के साथ ही बहुत टाइम से आप Relationship में हैं, तो पास्ट में जो भी पल आपने बिताए आप उनके बारे में सोच रहे हैं। तो देखिए पास्ट रोमांस सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा। एंड कहीं एंड जुलाई के लिए जस्टिस एंड मिररिंग के कार्ड्स कहते हैं कि आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। हो सकता है आपको कोई डिसीजन लेना है, चॉइस लेना है, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए, माइंड से चीज़ों को डील करते हुए, इनफैक्ट मैं फिर से कहूँगी लॉजिकली चीज़ों को डील करते हुए ही आप डिसीजन और चॉइस लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। तो देखिए इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स किसी लेवल पे मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं, लॉजिकल आप ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं और बहुत सेफ श्योर होकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके का रिस्क आप नहीं लेना चाह रहे हैं। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेन ऑफ मटेरियल्स। ये कार्ड कहीं फैमिली की बात करता है, कहीं लॉन्ग टर्म की बात करता है, कमिटमेंट की भी बात करता है। तो आपके Partner या तो आपके साथ लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, आपसे एक कमिटमेंट चाह रहे हैं, या वो आपको कमिटमेंट दे रहे हैं। और कहीं देखिए अगर आपका कमिटेड Relationship है या बहुत टाइम से Partner के साथ हैं, जो भी लेवल है आपके Relationship का, आपके Partner कहीं मैरिज भी चाहते हुए दिख रहे हैं, कहीं आपके साथ सेटल डाउन भी होना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपके Partner की फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है, इंटरफेरेंस है। तो कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी या तो वो आपके साथ फैमिली चाह रहे हैं, फैमिली मतलब शादी चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, या फिर उनकी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है, इंटरफेरेंस है। डेटिंग का कार्ड कहता है कि इसी से रिलेटेड वो आपसे मिलना चाह रहे हैं, आपसे बात करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। यहाँ पे हर्मिट एंड फियर के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं, या फिर बहुत ज़्यादा एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं।
एंड कहीं एक फियर, एक डर उनके मन में रह रहा है और ये भी एक रीज़न हो सकता है कि वो आपके साथ Relationship को नेक्स्ट लेवल पे बढ़ाना तो चाह रहे हैं, आपके साथ लॉन्ग टर्म तो चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। यहाँ पे नाइन ऑफ इंस्पिरेशन रिवर्स का भी कार्ड कहता है कि एक थकावट एंड जुलाई में वो महसूस कर सकते हैं। उनको ऐसा लग सकता है कि भाई उन्होंने बहुत एफर्ट किए, उन्होंने बहुत मेहनत करी इस Relationship के लिए, उनको वो रिजल्ट, वो आउटकम नहीं मिल रहा है और ये भी एक रीज़न हो सकता है कि वो उतना एफर्ट नहीं कर रहे हैं। और नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि एक थकावट महसूस करें, उनको ऐसे लग रहा है कि बस you know उनके अंदर हिम्मत नहीं है एक्स्ट्रा एफर्ट करने की या फिर आउट ऑफ द वे इस Relationship के लिए जाने की। फिर भी देखिए या तो एक मैसेज कर रहे हैं या फिर डीपर लेवल के लिए मैसेज का कार्ड कहता है कि आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आपसे कॉन्टैक्ट बनाना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स अपनी तरफ से नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए आपका ऑलरेडी एक कमिटेड Relationship है और आप लोग रोज़ मिलते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई वो आपसे बात ही नहीं कर रहे हैं। मतलब जितना जिस लेवल पे वो एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं उनसे काफ़ी कम उनकी तरफ से इनिशिएटिव्स और एक्शन रहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे six of cups and mind games के कार्ड एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। सबसे पहले ये पास्ट की भी बात करता है और हमने आपके लिए भी देखा था Aries यहाँ पर पास्ट रोमांस का कार्ड। तो अब फिर से मैं कहूँगी कि सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई रोमांस है, पास्ट का कोई Relationship है, उसके बारे में सोच रहे हैं। और अगर आप लोग अगेन मैं कहूँगी बहुत टाइम से Relationship में हैं तो पास्ट का Relationship इन्फ्लुएंस कर रहा है या आप उसके बारे में सोच रहे हैं। और ओवरऑल इन जनरल के लिए देखें तो सरफेस लेवल के लिए इमोशनल आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक होते हुए दिख रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए माइंड गेम्स का कार्ड कहता है साथ ही साथ थोड़े से मैनिपुलेटिव भी या तो Aries आप या आपके Partner होते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, खाली you know emotions के बेसिस पर या फिर जो दिल कहता है उसके बेसिस पर चीज़ों को नहीं करते हुए दिख रहे हैं। एक हार्ट और माइंड का बैलेंस या तो रहता हुआ दिख रहा है या फिर हार्ट कुछ और कह रहा है, माइंड कुछ और कह रहा है और उसमें एक कॉन्फ्लिक्ट रह रही है। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज डेविल रिवर्स का कार्ड कहता है कि मिड जुलाई में एक प्रेशर, एक you know issues मसले आप दोनों के बीच में रह सकते हैं, किसी लेवल पे स्ट्रेस रह सकता है। हो सकता है आप दोनों में से कोई एक डोमिनेट कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं। हालांकि आप दोनों के कार्ड्स देखें तो आप दोनों की ही ऐसी एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। कभी-कभी एक्सटर्नल फ्रंट से, सोसाइटी की तरफ से या फैमिली की तरफ से एक प्रेशर होता है या फिर आपस में इश्यूज मसले हो रहे होते हैं, तो कहीं you know एक stress tension specifically mid July में या जुलाई मंथ में रहता हुआ दिख रहा है। और डीपर लेवल के लिए लायर का कार्ड कहता है शायद आप दोनों में से कोई एक उतनी ट्रांसपेरेंसी भी नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। कहीं you know किसी चीज़ को लेकर लिटरली हो सकता है Aries, या तो आपने अपने Partner को झूठ बोला या आपके Partner ने आपको झूठ बोला और ये चीज़ आपके Relationship को इफेक्ट कर रही है, या फिर इस चीज़ की वजह से स्ट्रेस टेंशन हो रही है, या स्ट्रेस टेंशन का कोई और रीज़न हो सकता है। लेकिन वन ऑफ द रीज़न ये भी है कि आपने या आपके Partner ने दूसरे जन को झूठ बोला या फिर ट्रांसपेरेंसी नहीं है। एंड यहाँ पे देखिए हाइडिंग का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि कोई चीज़ छुपा रहे हैं। अगेन देखिए छुपाने का मतलब यही हो गया कि ट्रांसपेरेंसी नहीं है। और मुझे लगता है कि Relationship पॉजिटिवली आगे बढ़े उसके लिए काफ़ी हद तक ट्रांसपेरेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये चीज़ थोड़ी सी मिसिंग रहती हुई दिख रही है। एंड सेवन ऑफ इमोशंस का कार्ड कहता है इसीलिए या फिर अदरवाइज भी कुछ you know concrete नहीं होता हुआ दिख रहा है, एक कंफ्यूजन सी आप दोनों के मन में रहती हुई दिख रही है। क्या करें क्या ना करें, कैसे चीज़ों को डील करें, क्या राइट है क्या रॉन्ग है। तो देखिए ऐसे में मैं आपको यही कहूँगी कि क्लैरिटी लाना सबसे ज़्यादा अहम हो जाता है, क्योंकि जब तक आप क्लियर नहीं होंगे आप Relationship में अगर आगे बढ़ते भी रहेंगे ना तो वो एक हैप्पीनेस जॉय नहीं महसूस कर पाएंगे। सबसे पहले क्या आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और you know क्या आपके लिए अगेन मैं कहूँगी प्रायोरिटी है, उसको जानना बहुत ज़रूरी है और उसी से रिलेटेड अपने एक्शन इनिशिएटिव्स लेना बहुत ज़रूरी है। तो ये था Aries आप लोगों के लिए July 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।